हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास। आज हम बात करने वाले हैं कि कंप्यूटर या लैपटॉप में Bluestacks Download कैसे करें, Bluestacks Install कैसे करें। तो आइए सीखते हैं। सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर में या लैपटॉप में गूगल या गूगल क्रोम ब्राउज़र को चालू करना है, जहां पे आप नेट इस्तेमाल करते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं गूगल क्रोम को लेता हूं क्योंकि मोस्टली लोगों के सिस्टम में यही होता है। आपको यहाँ सर्च करना है Bluestacks. Bluestacks सर्च करिए, पहली वेबसाइट आपको मिल जाएगी BlueStacks best mobile gaming platform for P C and Mac. इस पर क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करें, आपको मिलेगा डाउनलोड Bluestacks टेन। इस पर क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करना है, आपका ये डाउनलोड हो जाएगा। इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे आपको एक प्रॉब्लम आ सकती है, अगर आपका कंप्यूटर इसके लिए कंपेटेबल नहीं है तो आपको ये एरर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया पेज खुलेगा जो कि कुछ इस तरीके का होगा। आपको यहाँ मिलेगा स्किप टू मेन कंटेंट, इस पर आइए। ये वाला ऑप्शन आपके पास आ रहा है। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नीचे की तरफ आना है। आपको मिलेगा ये वाला ऑप्शन डाउनलोड Bluestacks, इस पर क्लिक करें। एक नई फाइल डाउनलोड होगी, इस पर क्लिक करें और इसे इंस्टॉल करें। यहाँ पे आपका सिस्टम चेक करने लग जाएगा। बेसिकली ये Bluestacks का एक ऐसा वर्जन है जो कि उन लोगों के लिए बनाया गया है जिसके कंप्यूटर में कम रैम और कम प्रोसेसर है। तो I agree और इंस्टॉल करिए, थोड़ा सा वेट करिए। एक सौ उनसठ एम बी की कोई फाइल डाउनलोड हो रही है जो कि इसके लिए ज़रूरी है। अगर आपका नेट स्लो है तो टाइम लगेगा, अगर आपका नेट फास्ट है तो जल्दी हो जाएगा। तो मेरा नेट फास्ट है, मेरे घर में जो वाईफाई है यानी कि राउटर है तार वाला लगा हुआ है। तो यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो रही है, मैं इसे कंप्लीट होने देता हूँ, आप भी इसे कंप्लीट होने दीजिए। तो ये इंस्टॉल हो चुका है और हमारा Bluestacks यहाँ पे आ चुका है। आपके कंप्यूटर में ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा, वरना डबल क्लिक करके आप इसे ओपन कर लीजिए। तो मैंने इसे ओपन करा है, देखिए कुछ और फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो रही है, इंस्टॉल हो रही है। तो ये होना ज़रूरी है, वरना आपका Bluestacks काम नहीं करेगा। मैं इसे कंप्लीट होने देता हूँ। तो देख सकते हैं इसमें एडिशनल फाइल और एक और फाइल डाउनलोड हो चुकी है और यहाँ पे प्ले now का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे ये ओपन हो चुका है। अब हम इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा एक और Bluestacks आ चुका है, दो आ चुके हैं। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये वाला हमारा ओपन हुआ है या ये वाला ओपन हुआ है, आप कर लीजिए। वीडियो पसंद आई है लाइक ज़रूर करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा।